हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी भाषा का Practice Set सॉल्व करेंगे। पूरे 30 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और ये Practice Set का 128वां वीडियो है। अगर आप लोग पिछली 127 Practice Set की वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। UP B.Ed Practice Set 2021 के नाम से एक प्ले लिस्ट मैं बना के रखा हूं, तो वहां पे आप लोग सारी Practice Set के वीडियोस जाके देख सकते हैं। और प्ले लिस्ट में आपको एक अलग से प्ले लिस्ट देखेगी, उसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स मिलेगा 2012 से लेकर 2020 तक का, एंड टॉपिक वाइज की क्लासेस आपको भी वहाँ पे मिल जाएंगी। अगर आप लोग इन पेपर्स की फ्री में पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप का जो नाम है वो है education with sahil. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दे दिया हूं, तो आप लोग लिंक के माध्यम से ग्रुप से ज्वाइन होकर वहां से आप लोग फ्री में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज का टेस्ट स्टार्ट करते हैं। लास्ट में आप लोग बताइएगा कि 30 प्रश्न में से आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं। पहला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, क्रोध डॉट डॉट होता है। क्रोध क्या होता है ये आपको बताना है। तो देखिए क्रोध जो होता है ये क्या होता है, अंधा होता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। आपको प्रश्न 54 से 58 तक रिक्त स्थान की पूर्ति ही करना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं, सच्चा सुख बाहर से नहीं मिलता, डॉट डॉट से मिलता है। कहाँ से मिलता है सच्चा सुख, ये आपको बताना है। तो सच्चा सुख जो है बाहर से नहीं मिलता, बल्कि ये जो मिलता है वो मिलता है अंदर से। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि यहाँ पे होगा अंदर। क्या होगा? अंदर, ठीक है। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह जिसकी तुलना ना हो सके उसे कहते हैं, उसे क्या कहते हैं? जिसकी तुलना ना हो सके, तो जिसकी तुलना ना हो सके उसे कहते हैं अतुलनीय। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, यानी कि यहाँ पे अतुलनीय आएगा। ओके, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जब श्रमिक को उसका उचित डॉट डॉट मिलेगा तभी समाज में सुख शांति स्थापित हो सकेगी। उसको क्या मिलना चाहिए आपको बताना चाहिए, उचित। जब श्रमिक को उसका उचित अधिकार मिलेगा तभी समाज में सुख शांति स्थापित हो सकेगी। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, किस क्रमांक में अंतःस्थ व्यंजन है? किस क्रमांक में अंतःस्थ व्यंजन है? या वा रा ला, तो या वा इसमें केवल दिया गया है तो यही हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। बाकी रा और ला होता है, ठीक है, या रा ला वा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, आदित्य का पर्यायवाची नहीं है। सबसे पहले हम जानते हैं कि आदित्य का पर्यायवाची है कौन कौन सा है, तीनों को जानते हैं। तो आदित्य का पर्यायवाची आपका भास्कर है, दिनकर है, दिवाकर है। बचा आपका दीपक। दीपक आपका आदित्य का पर्यायवाची नहीं है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह आपको इसमें शुद्ध वर्तनी छांटना है। अनुग्रहित शब्द दिया गया है तो अनुग्रहित शब्द शुद्ध वाला कौन सा ही आपको बताना है।
तो सबसे पहला वाला आपको जो दिख रहा है यही इसका शुद्ध रूप है, अनुग्रहित, ठीक है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। शुद्ध वाक्य चुनिए, यहाँ पे हम एक एक वाक्य को पढ़ते हैं, फिर हम इसमें बताते हैं कि कौन सा आपका जो है शुद्ध वाक्य है, ठीक है। जैसे यहाँ पे माँ बच्चे को दूध धाय से पिला रही है, माँ बच्चे को दूध धाय से पिलवा रही है, माँ बच्चे को दूध धाय से पी रही है, माँ बच्चे को दूध धाय से चखा रही है, दूध को चखा नहीं जाता, ठीक है। माँ बच्चे को दूध धाय से पी रही है, बच्चे को पी रही है, पिला रही होगी ना, ऐसे होगा, ये भी आपका गलत हो जाएगा। माँ बच्चे को दूध धाय से पिलवा रही है, ठीक है। तो ऑप्शन बी वाला आपको जो दिख रहा है यही इसका शुद्ध है, ठीक है। बाकी ये वाला भी आपका अशुद्ध वाक्य है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, कौन सा शब्द पुल्लिंग है? यहाँ पे दया है, घटना है, जड़ता है, बुढ़ापा है, तो कौन सा शब्द पुल्लिंग है ये आपको बताना है। बुढ़ापा शब्द आपको यहाँ पे जो दिख रहा है ये आपका पुल्लिंग शब्द है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद 344 आ के अनु, अनुपालन में भारत के राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया था? 1955 में जो है इसका गठन किया गया था राजभाषा आयोग का। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये सिंपल सा प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अध्यापिका शब्द में प्रत्यय है, अध्यापिका शब्द में प्रत्यय कौन सा है आपको बताना है। फटाफट कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताने का प्रयास करें। अध्यापिका शब्द में प्रत्यय, तो अध्यापिका शब्द में जो प्रत्यय होगा वो होगा इका। अध्यापिका लास्ट में क्या निकल के आ रहा है, इका, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उसी तरह इसमें यहाँ पे देख सकते हैं, मन के किसी ओर प्रवृत्त होने या उससे हटने की अव्यवस्था को क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं मनोवृत्ति। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अधिकारों की प्राप्ति के लिए बनाया गया संगठन क्या है? अधिकारों की प्राप्ति के लिए बनाया गया संगठन क्या है? तो अधिकारों की प्राप्ति के लिए बनाया गया जो संगठन है वो है संघ। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अनेकार्थक शब्द कौन सा है? और मैं आपको बता दूं, अगर आपको 2021 में यूपी से बीएड करना है या किसी भी स्टेट से बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा करे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक के बटन पर अपनी कोई भी उंगली रख दीजिए, ठीक है। तो अनेकार्थक शब्द जो आपका इसमें है वो है काल। बाकी ये मिनट, सेकेंड, घंटा एक ही है, काल आपका जो है अलग हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्षुधा शब्द का विलोम है। क्षुधा शब्द का जो है विलोम शब्द क्या होगा? तो इसका जो विलोम शब्द होगा वो होगा तृप्त। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कर्ण को अधिरथ सूत कहा जाता है, अधिरथ का अर्थ क्या है? अधिरथ का अर्थ क्या है ये आपको बताना है।
तो अधिरथ का जो अर्थ होगा वो होगा रथ हाँकने वाला। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पानी गए न उबरे डॉट डॉट के लेखक कौन हैं? पानी गए न उबरे, तो इसके जो लेखक हैं वो हैं रहीम। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। वैदेही वनवास पुस्तक लेखक कौन है, ये आपको बताना है। वैदेही वनवास पुस्तक लेखक कौन है? तो वैदेही वनवास पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं Ayodhya Singh Hari Awadh. Option D correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। दोहा और चौपाई छंद जो हैं कैसे छंद हैं ये आपको बताना है। दोहा और चौपाई छंद कैसे छंद हैं? तो दोहा और चौपाई जो छंद हैं ये किस तरह के छंद हैं? ये मात्रिक छंद हैं। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सतकर्म का संधि विच्छेद क्या है? शतकर्म का संधि विच्छेद क्या है ये आपको बताना है। तो शतकर्म का जो संधि विच्छेद है वो है सतधन कर्म, ऑप्शन ए में जो आपको दिख रहा है। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, दही बड़ा में कौन सा समास है? दही बड़ा में कौन सा समास है ये आपको बताना है। तो दही बड़ा में जो समास है वो है तत्पुरुष समास, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। निमिष शब्द का पर्याय क्या है? निमिष शब्द का पर्याय क्या है? तो निमिष शब्द का जो पर्याय है वो है क्षण, ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। पंजाबी भाषा की लिपि क्या है? सबसे पहले आप लोग इस क्वेश्चन में इंपॉर्टेंट लिख लीजिएगा। ठीक है, तो पंजाबी किस भाषा की लिपि है? पंजाबी भाषा की लिपि क्या है फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो पंजाबी भाषा की जो लिपि है वो है गुरमुखी, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। घड़ो पानी पड़ना मुहावरे का सही अर्थ है। घड़ो पानी पड़ना मुहावरे का सही अर्थ क्या है? तो घड़ो पानी पड़ना मुहावरे का जो सही अर्थ है वो है लज्जित होना, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। उत्थान का विलोम शब्द है। उत्थान का विलोम शब्द क्या है? तो उत्थान का विलोम शब्द हो जाएगा पतन, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये जो अगला प्रश्न है 79 वाला, इसमें आप लोग इंपॉर्टेंट जरूर लिख लीजिएगा। ठीक है, तो हिंदी का पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो हिंदी का जो पहला समाचार पत्र है आपका वो है Udant Martand, option A correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ओके, अगला प्रश्न, हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हिंदी शब्द किसका दिया हुआ है ये आपको बताना है। तो हिंदी शब्द जो दिया गया था ईरानियों के द्वारा दिया गया था, ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। शुद्ध वाक्य चुनिए, शुद्ध वाक्य चुनना है आपको इसमें से। ये हमारे पास रहते हैं और वे दूर, वे हमारे पास रहते हैं और ये दूर, अशुद्ध है। वे हमारे पास रहते हैं और वह दूर, ये भी अशुद्ध है। ये हमारे पास रहते हैं और वह दूर, ये हमारे पास रहते हैं और वे दूर, ये वाला जो आपका है, ये जो आपका वाक्य जो है शुद्ध वाक्य है, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? कौन सा शब्द सकर्मक क्रिया है? तो इसमें जो सकर्मक क्रिया है वो है लिखना, ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर।
शब्दकोश में कौन सा शब्द सबसे पहले आएगा? तो इसमें जो सबसे पहले शब्द आएगा वो वाला शब्द है अशम्यक। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। सो फ्रेंड्स, ये थे हिंदी भाषा के टॉप थर्टी क्वेश्चंस। आपके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस आते हैं सेम टू सेम इसी तरह के क्वेश्चंस आते हैं, तो आप लोग ऐसे ही अपनी तैयारी करते रहें। अगर आपको दस हज़ार सीट में एक अपनी फ्री सीट पक्की करनी है, यूपी में जो गवर्नमेंट सीट है वो है दस हज़ार, बाकी सबको मिला लिया जाए यानी कि प्राइवेट गवर्नमेंट मिला लिया जाए तो दो लाख दस हज़ार के करीब जो है टोटल यूपी में सीटें हैं। ठीक है, तो फ्री सीट अगर आपको लेनी है तो ऐसे ही तैयारी करते रहें, डेली मॉक टेस्ट दें और जो भी मेरी टॉपिक वाइज की क्लास आती हैं उसको ज़रूर देखा करें, नोट्स उसकी बना लें। अगर आपके पास कुछ मटेरियल है स्टडी मटेरियल तो आप लोग उसे भी पढ़ा करें। ठीक है, डेली कम से कम चार से पाँच घंटे आप लोग स्टडी अभी किया करें। उसके बाद जब एग्ज़ाम डेट आ जाती है तो उसके बाद आपको टाइम थोड़ा और बढ़ा देना है, कम से कम छः से सात घंटा डेली आपको कंटिन्यू स्टडी अपनी करनी है, तभी आप लोग एक फ्री सीट ले सकते हैं। इसके बावजूद अगर आपके मन में बीएड से संबंधित कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और चैनल से अभी तक आप लोग यानी कि education with sahil से आप लोग अभी तक नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय से मिलता रहे और जो भी बीएड से संबंधित कोई भी अपडेट है वो अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से सबसे पहले मिल सके। Thank you.